नमस्कार दोस्तों बी आर हेल्थ सोल्यूशन में आपका स्वागत है। जैसे जैसे जमाना बदल रहा है नई नई टेक्नोलॉजी आ रही है और लोग मोबाइल फोन का ज्यादा से ज्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं और कब ये इस्तेमाल करते करते एक आदत बन जाती है, तो चलिए आज हम इसी के बारे में जानते हैं। आज का हमारा विषय है सेलफोन एडिक्शन। दोस्तों, डब्ल्यू एच ओ यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन द्वारा सेलफोन एडिक्शन को एक बिहेवियर एडिक्शन बताया गया है, यानी कि इसे डिपेंडेंस सिंड्रोम बताया गया है। एक ऐसी आदत जिसके बिना आप रह ही नहीं सकते। अगर कुछ देर के लिए ये चीज आपके पास ना रहे तो आप बेचैन हो जाते हैं, आपको घबराहट महसूस होने लगती है, कंपन होने लगती है, तो इसे बिहेवियर एडिक्शन एक सिंड्रोम कहा गया है। दोस्तों, इकहत्तर प्रतिशत लोग अपना फोन अपने पास रखकर ही सोते हैं या फिर अपने तकिए के पास या अपने हाथ में रखकर सोते हैं। बीस से पच्चीस प्रतिशत लोग अपना फोन हाथों में इस्तेमाल करते करते ही उन्हें नींद आ जाती है और पच्चीस से तीस प्रतिशत लोग अगर उन्हें दिन भर में फोन ना मिले तो उनका दिन कभी पूरा हो ही ना। मतलब अगर एक दिन के लिए भी उनसे फोन छीन लिया जाए तो उनको इतनी बेचैनी, घबराहट शुरू हो जाएगी, वो इतना परेशान हो जाएंगे। तो चलिए जानते हैं क्या प्रमुख छह लक्षण हैं जिससे पता चलेगा कि एक आप सेलफोन एडिक्ट है या नहीं। सबसे पहले ये है कि अगर आपका फोन आपको ना मिले, यानी कि पंद्रह बीस मिनट के लिए या कुछ घंटे के लिए आपको अपना फोन ना मिले तो आपको बेचैनी हो जाना, आपको घबराहट शुरू हो जाना, आपको शरीर में कंपन होने लगना, पसीने छूटने लगना, बहुत ज्यादा परेशान हो जाना। सुबह जैसे ही आपकी आंखें खुली उसके बाद सीधे फोन को चेक करना, मतलब बिना दिन को स्टार्ट किए हुए, बिना फ्रेश हुए, बिना कोई काम किए हुए सबसे पहले ये देखना कि मेरा फोन कहाँ है। तीसरा ये चीज, अगर आपके पास फ्री टाइम है या फिर आप बोर हो रहे हो तो आप सबसे ज्यादा फोन का इस्तेमाल कर रहे हो। चौथा ये कि आप सबसे ज्यादा समय फोन पर बिताना, आप कुछ भी काम नहीं कर रहे हैं, सबसे ज्यादा समय आप फोन पर ही बिता रहे हैं। पांचवा ये कि अदर्स आपको कंप्लेंट कर रहे हैं, आपके घर वाले, आपके बॉस, आपके कलीग्स आपको बोल रहे हैं कि आप फोन बहुत ज्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन फिर भी आपका फोन को इस्तेमाल करना। छठा ये कि इन सब चीजों का ज्ञात होने के बाद भी अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पाना कि मुझे फोन कम इस्तेमाल करना है। तो दोस्तों, ये कुछ छह प्रमुख लक्षण हैं जिससे पता चलता है कि आपको बहुत ज्यादा सेल फोन की एडिक्शन है। दोस्तों, दिमाग में एक ट्रांसमीटर होता है जिसका नाम होता है डोपामिन, जिसके लेवल्स बढ़ जाने की वजह से ऐसे लक्षण देखने को मिलते हैं। किसी भी चीज का एडिक्शन, चाहे वो गैम्बलिंग हो, फोन का एडिक्शन हो, ये चीज मोटिवेशनल ड्राइव की तरह, एक प्लेजर की तरह काम करती है। आपको ये लगता है कि नहीं, ये चीज मुझे करनी है, मतलब मुझे सेलफोन अब इस्तेमाल करना है, चाहे कितने भी घंटे हो जाएं, शायद दिन भी पूरा हो जाए, बट मुझे फोन इस्तेमाल करना है। दोस्तों, इसी का लेवल बढ़ने से ये लक्षण देखने को मिलते हैं। दोस्तों, इसमें हम तीन चीजें कंसीडर करते हैं। सबसे पहला होता है reward of hunt. Reward of hunt में ये होता है कि हम सेलफोन इस्तेमाल कर रहे हैं और हमको लगता है कि हम टेक्नोलॉजी से बहुत ज्यादा जुड़े रहे, यानी कि हमें पता चलता है कि हर दिन क्या डिस्कवरी हो रही है, क्या नई चीजों की खोज हो रही है और क्या दुनिया में चल रहा है, जो कि सही भी है पर अपडेटेड रहना चाहिए। दोस्तों, इन चीजों का ज्ञान बिल्कुल होना चाहिए, लेकिन इसके चक्कर में आप पूरा दिन निकाल दें तो ये चीजें एक रिवॉर्ड ऑफ हंट का काम करती हैं। दूसरा होता है रिवॉर्ड ऑफ सेल्फ। जैसे कि अगर आप कोई भी फोटो अपलोड कर रहे हैं सोशल मीडिया साइट पर और पाँच से दस मिनट के बाद बार बार आप उस सोशल मीडिया को खोल रहे हैं और ये देख रहे हैं कि मेरे फोटो पर कितने लाइक्स हुए, कितने कमेंट हुए, लोगों ने तारीफ की या नहीं की, बार बार बेचैनी होना, बार बार दस से पंद्रह मिनट बाद ये चेक करना, अगर फोन का डाटा नहीं आ रहा है, नेटवर्क नहीं आ रहा है और इतना ज्यादा परेशान हो जाना, तो इसे कहते हैं रिवॉर्ड ऑफ सेल्फ जो हम खुद को देते हैं। तीसरा होता है रिवॉर्ड ऑफ ट्राइब, यानी कि हम हद से ज्यादा सेलफोन का इस्तेमाल इसलिए करते हैं क्योंकि हमें लगता है कि हम बहुत ज्यादा सोशल बनकर रहें। मतलब कि अगर हम सेलफोन का इस्तेमाल करेंगे तो ही हम लोगों से ज्यादा से ज्यादा कनेक्ट रहेंगे, ज्यादा लोगों से जुड़े रहेंगे। दोस्तों जरूरी नहीं कि हर बार आप सेलफोन का ही इस्तेमाल करें लोगों से ज्यादा जुड़े रहने के लिए, लेकिन आप कम्प्लीटली इस पर निर्भर ना रहें जो सेलफोन एडिक्शन द्वारा देखने को मिलते हैं। इसके सबसे ज्यादा जो बैड इफेक्ट होते हैं वो ये होते हैं बैक और नेक पेन, यानी कि पीठ का, कंधे का और गर्दन का दर्द, क्योंकि फोन का ज्यादा इस्तेमाल करने से आपकी गर्दन बार बार झुकती है, आप खुद झुकते हैं, आपका पोस्चर सही नहीं रहता है, आप सोए रहते हैं या फिर टेढ़े होकर लेटे रहते हैं या फिर टेढ़े होकर ज्यादा फोन इस्तेमाल करते हैं, जिसकी वजह से पीछे की मांसपेशियां अकड़ जाती हैं और जिनमें दर्द शुरू हो जाता है। दूसरा, जैसे कि मैंने आपको बताया कि अगर आपको फोन टाइम पर नहीं मिला और आपका फोन कहीं खो गया है और उसकी वजह से आपको बेचैनी होना, घबराहट होना, परेशानी होना, इसकी वजह से कई बार लोगों में डिप्रेशन के लक्षण भी आ जाते हैं। चौथा ये है कि आपके दिन भर की काम करने की क्षमता जो है वो कम हो जाती है, वो बिल्कुल घट जाती है, क्योंकि आपका समय ज्यादा से ज्यादा फोन पर बीत रहा है, इसलिए आपकी काम करने की क्षमता कम हो जाती है। इसके बाद ये भी देखा गया है कि बहुत ज्यादा हेल्थ इश्यू आते हैं, साथ ही साथ इसमें आँख कान की बीमारियां भी आ सकती हैं, जैसे कि नजर कमजोर होगी, कान की सुनने की शक्ति धीरे धीरे कमजोर होगी। तो दोस्तों ये कुछ इफेक्ट हैं जो सेलफोन बहुत ज्यादा इस्तेमाल करने से देखा जाता है। तो चलिए जानते हैं इससे हम कैसे बचें। सबसे पहले आप ये करें कि आप अपने लिए एक अनप्लग्ड जोन बना लें। सबसे पहले आप ये डिसाइड कर लें कि मुझे इतने से इतने टाइम तक सेलफोन इस्तेमाल करना है और इतनी से इतनी देर तक आप अपना फोन स्विच ऑफ करके रखेंगे या फिर साइलेंट पे रखेंगे। ये आप बिल्कुल ना करें कि हर 10 से 15 मिनट बाद आप अपना सेलफोन चेक कर रहे हैं, बार बार देख रहे हैं कि क्या कॉल्स आए, क्या मैसेज आए। दोस्तों आप अपने आप का एक दायरा मेंटेन कर लें, एक समय मेंटेन कर लें कि आपको इतनी से इतनी देर तक सेलफोन इस्तेमाल करना है और इतनी से इतनी देर या तो मेरा फोन साइलेंट पे रहेगा या फिर फोन स्विच ऑफ रहेगा। दूसरा, आप ये करें कि फोन में जो भी ज्यादा एप्स हैं, जो भी आपके फोन में बेफिजूल के एप्स हैं जो आप बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करते हैं और जिनकी बहुत ज्यादा जरूरत भी नहीं है, उसे आप अपने फोन से रिमूव कर दें। दोस्तों इससे होता क्या है कि आप बार बार उस ऐप को देखते हैं कि ये ऐप कैसा है, इसमें क्या होता है, अपना समय खराब करते हैं। तो दोस्तों इसकी कोई जरूरत नहीं है। तीसरा ये है कि आप एक दृढ़ संकल्प करें कि हाँ इतनी से इतनी देर तक ही मैं अपना फोन इस्तेमाल कर सकता हूँ और आप एक टाइम बना लें कि इस टाइम में मुझे लोगों से बात करनी है, उनको कॉल्स करनी है, कोई वीडियोस देखनी है, मोटिवेशनल वीडियोस देखनी है, दोस्तों, फोन में आप बेनिफिशियल चीजें करें तो ज्यादा अच्छा है। अगर आप बेफिजूल के videos, app, post, social media visit कर रहे हैं तो ये एक सेलफोन एडिक्शन का ही काम करता है। दोस्तों, सुबह उठने के बाद के जो 60 मिनट होते हैं और रात को सोने से पहले के जो 60 मिनट होते हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। इसे आप वेस्ट ना करें, यानी कि इसमें आप बुक पढ़ सकते हैं, पढ़ाई कर सकते हैं, मेडिटेशन करें, योगा करें या फिर कोई लाइट म्यूजिक सुने, तो ये आपके लिए काफी अच्छा होता है। इससे आपकी नींद भी पूरी होगी, इससे आपके दिन की शुरुआत अच्छी होगी। अगर आप सोने जा रहे हैं तो इससे आपको नींद काफी अच्छी आएगी। तो 60 मिनट का जो टाइम है इसे आप बहुत ही अच्छे तरीके से बिताएं। कई लोगों का ये मानना है कि वो रात को फोन इसलिए इस्तेमाल करते हैं क्योंकि वो अलार्म लगाकर सोते हैं, क्योंकि वो सुबह उठ नहीं पाते हैं। तो दोस्तों, आप अलार्म लगाकर सोएं, लेकिन फोन को थोड़ा दूर रखें, क्योंकि अगर आपकी नींद बीच में डिस्टर्ब हो जाती है तो आप फिर से फोन पर स्क्रॉल डाउन करना शुरू कर देते हैं, जिस वजह से काफी समय खराब होता है और फिर नींद भी नहीं आती है, और जिसकी वजह से इंसान की नींद पूरी नहीं होती है। तो स्लीपिंग डिसऑर्डर भी देखे जाते हैं इसकी वजह से। दोस्तों, फोन को एंटरटेनमेंट के लिए भी यूज ना करें, साथ ही थोड़ी खुली हवा में निकलें, थोड़ी देर स्पोर्ट्स खेलें, कोई ऐसी चीज करें जिससे आपको खुशी मिले। तो दोस्तों, इन चीजों का इस्तेमाल करके आप अपनी हेल्थ भी ठीक रखेंगे और जो सेल फोन एडिक्शन की बीमारी है वो नहीं होगी। तो दोस्तों, आज हमने जाना सेल फोन एडिक्शन के बारे में। इसी के साथ ही दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।